So the topic Al Biruni and the Kitab ul Hind. Al Biruni का फुल नेम था अबू रेहान मोहम्मद इब्न अहमद अल बिरूनी। ये 1973 में बॉर्न हुए थे ख्वारिज्म में, जो कि आज की डेट में उज़्बेकिस्तान कहा जाता है। ख्वारिज्म उस टाइम पे एक बहुत इंपॉर्टेंट सेंटर हुआ करता था लर्निंग्स और एडुकेशन का। अल बिरूनी ने भी अपनी सारी पढ़ाई वहीं से कंप्लीट की थी। अल बिरूनी को फाइव लैंग्वेजेस आती थी, Syriac, Arabic, Persian, Hebrew and Sanskrit. मैंने ये लैंग्वेजेस कुछ इस तरीके से नोट डाउन की है, like languages known by him. Syriac Christian language होती है जो कि नॉर्थ ईस्टर्न साइरिया और साउथ ईस्टर्न टर्की और इराक में यूज़ की जाती थी। Arabic Morocco, Oman, Syria, UAE, Qatar, Saudi Arabia में अभी भी यूज़ की जाती है। Persian Afghanistan, Tajikistan, Russia, Iraq में यूज़ की जाती थी। Hebrew state of Israel, Sanskrit India में अभी भी यूज़ की जाती है। पाली श्रीलंका, प्राकृत प्राकृत लैंग्वेज को कमोडिया एंड जावा भी कहा जाता है, जो कि एंशिएंट इंडिया में यूज़ की जाती थी। अल बिरूनी को ग्रीक आती नहीं थी, बट वो ग्रीक फिलोसोफर्स और प्लेटो फिलोसोफर्स से काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस हुए थे उनके काम से। उन्होंने उनकी काफ़ी ज़्यादा लाइक जो रिटर्न्स थे उनको रीड किए थे अरेबिक ट्रांसलेशंस में ही। और जब 1017 में सुल्तान महमूद ने ख्वारिज्म को इन्वेड किया, लाइक जब उसमें अटैक किया, उस कंट्री में एंटर किया, तो वो अपने साथ सुल्तान महमूद अपने साथ काफ़ी सारे स्कॉलर्स और पोएट्स को लेकर अपने कैपिटल आ चुके थे खजानी में, जिनमें से एक अल-बिरूनी भी थे। जैसे ही वो खजानी आए, वो जब वो खजानी आए थे तो वो एज अ हॉस्टेज आए थे, लाइक कैदी बनकर आए थे, जिनको ज़बरदस्ती उनके कैपिटल में लाया गया था। बट रहते रहते ही started liking that city, उनको रहते रहते वहाँ पे खजाने काफ़ी ज़्यादा पसंद आने लगा था और उन्होंने अपनी ज़िंदगी वहीं पर काटी until his death at the age of seventy. It was in Khazani that Al Biruni developed an interest in India. Khazani में रहते रहते उनको इंडिया में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट आने लगा था। जितने भी वर्क थे, लाइक जितने भी रिटर्न्स थे एस्ट्रोनॉमी, मैथमेटिक्स और मेडिसिन्स में जो संस्कृत में लिखे गए थे, वो एट्थ सेंचुरी में अरेबिक में ट्रांसलेट होना स्टार्ट हो गए थे and Al Biruni started reading them. और जब खाजनाविद एम्पायर ने पंजाब को अपना पार्ट बनाया, लाइक जब पंजाब खाजनाविद एम्पायर का पार्ट बन चुका था, तब जो लोकल पॉपुलेशन थी वो एक दूसरे को एक दूसरे को हेल्प कर रही थी आपस में भरोसा करने के लिए, आपस में घुल मिलने के लिए, जिसकी वजह से अल बिरूनी ने काफ़ी सारा टाइम इंडियन ब्राह्मण्स के साथ स्पेंड किया, इंडियन पंडित के साथ, पढ़े ब्राह्मण्स के साथ, वहाँ से उन्होंने संस्कृत सीखी, काफ़ी सारे रिलीजियन रिलीजियस चीज़ें पढ़ी, फिलोसफिकल टेक्स्ट भी सीखे उन्होंने। उनकी जो जर्नी रही, his eighteen itinerary is not clear. Itinerary के मीन्स होता है, इसका मतलब होता है कि जो उनके रूट थे, जो उनके रास्ते थे, वो क्लियर नहीं है उनकी जर्नी के। बट ये है कि उन्होंने इंडिया के पंजाब और नॉर्थर्न इंडिया का काफ़ी सारा पार्ट जो है ट्रेवल किया था। जब उन्होंने ट्रेवल लिटरेचर लिखना शुरू करा था या लिख चुके थे, तब अरेबिक लिटरेचर उस टाइम पे इसको काफ़ी ज़्यादा लाइक एक्सेप्ट कर चुके थे। उस उस टाइम पे ट्रैवल लिटरेचर का पढ़ना काफ़ी ज़्यादा आम हो चुका था and people started reading those travel literature. उनकी जो लिटरेचर थी वो लैंड सहारा डेजर्ट से वेस्ट सहारा डेजर्ट से रिवर वोल्गा के नॉर्थ के बारे में लिखी गई थी। तो जब इंडिया के few people in India would have read Al Biruni before 1500, many others outside India may have done so. तो इंडिया के काफ़ी सारे लोगों ने 1500 से पहले ये बुक पढ़ चुकी थी और काफ़ी सारे लोगों ने इंडिया के बाहर भी। तो मैंने कुछ नोट्स बनाए हैं albiruni को लेकर, ओनली albiruni को लेकर। मैं एक बार उनको रिवाइज इसमें नोट ऐड ऑन कर देती हूँ, then we will come up with the Kitab ul Hind. So अपने खुद के नोट्स बनाए हैं, मैं एक बार उनको भी रिवाइज कर देती हूँ। Maybe some of you will find them helpful. His full name was Abu Rayhan Muhammad ibn Ahmad al Biruni. He was born in 973 at Khwarizm, presently known as Uzbekistan. उनका पूरा नाम था अबू रेहान मोहम्मद इब्न अहमद albiruni. वो 1973 में पैदा हुए थे ख्वारिज्म में, जो कि आज के डेट में उज़्बेकिस्तान कहा जाता है। Uzbekistan was center of best learning and he received his best education available at that time there. Uzbekistan उस टाइम पे बेस्ट लर्निंग सेंटर कहा जाता था और उन्होंने अपनी पढ़ाई वहीं से कंप्लीट की थी। He was influenced and had a knowledge about Greek and Plato philosophers. उनको ग्रीक और प्लेटो फिलोसोफर्स का काम काफ़ी ज़्यादा पसंद आया था और वो उसी से इन्फ्लुएंस हुए थे अपने आगे राइटिंग्स करने के लिए और like just to write about philosophy. He was influenced by Greek and Plato philosophers. He knew several languages like Syriac, Arabic, Persian, Hebrew and Sanskrit. उनको काफी उनको फाइव लैंग्वेजेस बेसिकली काफ़ी अच्छे से आती थी, वो थी Syriac, Arabic, Persian, Hebrew and Sanskrit.
In 1017, Khwarizm was invaded by Sultan Mahmud and Al-Biruni was taken along with other scholars and poets to his capital Ghazni as a hostage and he started liking that place and lived there till his death at 70. जब 1017 में सुल्तान महमूद ने ख्वारिज्म पे हमला किया था तो वो अपने साथ कई सारे पोएट्स और स्कॉलर्स को लेके गए थे अपनी कैपिटल खाजनी में, जिनमें एक albiruni भी थे। उनको रहते रहते वहाँ पे वो जगह काफ़ी ज़्यादा पसंद आने लगी और जैसे जैसे उनको वो जगह पसंद आने लगी, क्योंकि गजनाविद एम्पायर का पार्ट एक टाइम पे पंजाब भी बन चुका था, तो जब पंजाब गजनाविद एम्पायर का पार्ट बना था तो उनको इंडिया में इंटरेस्ट आने लगा। जितनी भी इंडिया की स्टडी थी जो संस्कृत में लिखी गई थी about astronomy, mathematics and medicine, वो अरेबिक में एट्थ सेंचुरी में ट्रांसलेट होना शुरू हो चुकी थी। और जैसे जैसे उन्होंने उसको पढ़ना शुरू करा और फिर पंजाब उस एम्पायर का पार्ट बन चुका था, तो उनको इंडिया में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट आने लगा। It was in Khaz, uh, Ghazni when Al-Biruni developed his interest in India. Works on astronomy, mathematics and medicine, which was written in Sanskrit, had been translated into Arabic from 8th century. When Punjab became the part of Ghaznavid Empire, local population helped each other in developing mutual trust and understanding. Al-Biruni's iti-, uh, itinerary is not clear, but he traveled the Punjab and parts of northern India. जब एम्पायर का पार्ट बना पंजाब, तो आपस में लोगों में काफ़ी ज़्यादा भरोसा और घुल और एक ट्रस्ट पैदा हुआ, जिसकी वजह से लोगों में काफ़ी ज़्यादा मिलाव हुआ। उसी के रहते हुए, अ, albiruni ने इंडिया, अ, पंजाब काफ़ी ज़्यादा ट्रैवल किया और पंजाब के साथ साथ नॉर्थन पार्ट ऑफ इंडिया भी उन्होंने काफ़ी ज़्यादा ट्रैवल किया। उनकी जो रूट्स थे कि वो कहाँ कहाँ पे कैसे कैसे गए वो क्लियर नहीं है, but it is clear that he travel the Punjab and the northern part of India. Albiruni ने फिर एक, आ, ओके, albiruni ने फिर एक बुक लिखी, Kitab UL Hind, जो कि अरेबिक में लिखी गई थी। Kitab ul, ul Hind was about travel literature, जिसमें उनका बेसिक, अ, फोकस था, अ, इंडिया के लैंड्स, सहा, वेस्ट सहारा डेजर्ट से लेकर रिवर वोल्गा जो कि नॉर्थ में है वहाँ तक। तो जो Kitab UL Hind थी वो काफ़ी ज़्यादा वॉल्यूमिनस थी, काफ़ी सिंपल थी, lucid like easy to understand थी। उसमें 80 चैप्टर्स थे about religion, philosophy, festivals, astronomy, alchemy, manners, customs, social life, weights, measures, iconography, laws, metrology.
ये पूरी बुक अरेबिक में लिखा गई थी, जैसे मैंने बताया आपको। इस बुक को उन्होंने जिस तरह इन चैप्टर्स को इन्होंने इस सब्जेक्ट्स में कन्वर्ट किया था, लाइक डिवाइड किया था, और उनका जो लिखने का स्ट्रक्चर था it was very different. Like how he started his chapter, his chapter was started with the beginning of questions, like किसी एक क्वेश्चन से स्टार्ट होता था, और संस्कृत और संस्कृत ट्रेडिशंस के हिसाब से उसको काफी ज्यादा पर्टिकुलरली डिस्क्रिप्टिव कहा, करा जाता था, काफी ज्यादा उसको एक्सप्लेन किया कर, करा जाता था संस्कृत ट्रेडिशन के हिसाब से, और फिर अदर कल्चर से उसको कंपेयर किया जाता था। ये book particularly history and India के कल्चर के अकॉर्डिंग थी। His work was particularly intended for the people who lives along frontier subcontinent. उन्होंने ये बुक बेसिकली उन लोगों के लिए लिखी थी जो इंडिया से बाहर, जो अलग-अलग बॉर्डर्स पे रहते थे और उनको पता होना चाहिए था अदर ट्रेडिशंस, अदर कल्चर्स के बारे में। He was familiar with translations and adaptation of Sanskrit, Pali and Prakrit texts into Arabic, which helped Fables to work on astronomy and medicines. उनका जो काम था उनको आता था संस्कृत, पाली और प्राकृत में भी ट्रांसलेट करना, जिस उन्होंने इसको इसलिए ट्रांसलेट किया था अरेबिक से इन लैंग्वेजेस में, जिससे काफी और लोगों तक उनकी एस्ट्रोनॉमी और मेडिसिन की जो उन, उन्होंने लिखा था उनके बारे में वो और लोगों तक पहुँचे। He was always very concerned about improving his text, like उन्होंने जो भी बुक लिखी थी वो हमेशा इस चीज पे सोचते थे कि मैं इसको और किस तरीके से ठीक करूँ। So soon we will meet up with the next topic. Thank you so much for watching. Do let me know if you guys have any query or if you need the notes in a PDF format.